नमस्कार मेरा नाम निशा उचा है और आप DTW24 निउस देख रहे हैं यू तो हमेशा से ही ये देखा आया है कि इलेक्शन के वक्त वोट देने के लिए लोग घर से चलकर इलेक्शन बूत तक जाते थे लेकिन इस साल के चुनाव में एक नया अध्याई इसमें जुड़ा है जिसका नाम है Postal Ballot यानि की डाक मत जिसके द्वारा Senior Citizen या फिर विकलांग जो और सक्षम है बूत तक जाने में वो घर से ही मतदान कर सकते हैं जिसका निरिक्शन जिला के पदधिकारी कर रहे हैं कोरोना काल के कारण एहतियात के तौर पर जिन वरिष्ट नागरिकों ने जिन्होंने आवेदन Postal Ballot के लिए किया था अब उनका वोट उनके घर जाकर सेक्टर मजिस्ट्रेट के सामने बी अलो की मदद से वोट कराया जा रहा है आज पहला वोट पटना गदी रोड के स्री भरत जी राउत ने अपना वोट Postal Ballot के माध्यम से दिया आज इस कर्म में मधुबनी जिले के खजौली विधानसभाद के जैनगर शहर के सेक्टर संख्या 22 के वरिष्ट नागरिक का वोट पोल कराया गया इस मौके पर जानकारी देते हुए सेक्टर मजिस्ट्रेट ने बताया कि कोरोना के मद्दे नजर जारी दिसा निर्देश के अनुसार जो भी व्रिध जन सीनियर सिटिजन विकलांग बूत तक जाने में और सक्षम है उन लोगों के लिए आवेदिन लिया गया था जिसके वज़े से अब हम लोग घर घर जाकर उनका पोस्टल बैलेट के माध्यम से वोट करा रहे हैं इस पूरे प्रक्रिया के दौरान एक सिपाही बी यलो सेक्टर मजिस्ट्रेट मौजूद रहते हैं जो है ना कि जो एटी पलस उल्ड एज के जो लोग है जो अक्षा में बूठ पर जाने में और जो विकलांग है उनके लिए जो है सरकार व्योस्था की है पोस्टल बैलेट का उना तो उसमें आपके दौरा इनके दौरा इनके दौरा आवेदन किया गया था जो के अचैप् वोट कास्ट करवा रहे हैं उनके घर घर जाकर ही करवाना है अपना पढ़्चे देज़ेगा हम इसमें एक टीम है अनब वोट कराने के अन्दा एक सेक्टर प्रदिकारी है और बियलोज है और पुलिस प्रदिकारी है केस विधान सफा में है अब यहां खजोली विधान सफा चेतर में है किस प्रकंड में सेक्टर नवर 24 है प्रकंड विजयनेवर्ट पाशान पतिया बोटर कर दो नो कुछ अबर दरी टाव करने किने ना कैसे तो बजेंग भरजी रहते हैं यहां पासो कुछलो कुछलों बरहाल इस तरह की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए हमारे चैनल के साथ बने रही अगर अब तक आपने हमारे पेज को लाइक नहीं किया है तो फेस्बुक पर लाइक कर लिजे और यूट्यूब पे सब्सक्राइब भी कर दीजेगा बहुत बहुत शुक्रिया